दोस्तो 43.66 लाक की प्राइज रेंज जस्टिफाय है या फिर नहीं यह तो आप लोग की बताना कमेंट सेक्शन में मैं हूँ अभी 36 ट्योटा पे और आज जो है मेरे सामने यह सेनारियो अभी आज तो जलाके दिखा नहीं सकता लेकिन आपको फील करवा सकता हूं कि फॉर्ट्यूनर हो गई और दूसरी हो गई एमजी ग्लॉस्टर एमजी ग्लॉस्टर इसके कुछ सेल्स के 10 परसेंट के बराबर भी नहीं रहती तो शुरुबात करते हैं आज हम फॉर्ट्यूनर लेंडर की दिखाता हूं आपको कि क्या कुछ ऑन उफर होता है और यह मेरे पास डीडल वेरियंट है जो कि 4x4 है तो शुरुबात करते हैं इस वीडियो के कि दुछ नहीं फुरुबात करते हैं आपको कि दिखाता है शुरुवात करें अगर हम फ्रेंड से तो फ्रेंड में आपको जो है complete LED का setup देखने हो मिलेगा यह जो है यह जो है लो बीम यहाँ पे जो है LED पॉकलाम्स ही देखने हो मिलेगा और साथ ही में आपको फ्रेंड पारकिंग सेंसर परी नजर आते हैं नीचे आपको इंडिकेटर देखने को मिलेगा और यह जो है यहाँ पे डियारे जोन आफर होते हैं यह सब कुछ लेजेंडर में ही आपको glossy black treatment देखने को मिलेगा प्रिंट फेस यह कुछ इस तरीके का नजर आएगा सामने एक बड़ा सट योटा का लोगो देखने को मिलता है और जो है कुछ इस तरी देखने को मिलती है थोड़ा साइक सिल्वर और ब्लाक सुन दिया जिसके ड्यूल टोन है जो दिखने में थोड़ा संदर लगता है यहां पर आपको दिखने लग जाती है साइड में जो है साइड सेप आ जाएगा और यहां पर फॉर्चूनर भी लिखा हूँ आप मिल जाएगा यहां पर आपके बास प्रोम डोर हैंडल जाते हैं रिक्वेस सिंसर इस तरीके के हैं और यहां पर आपको डिस्क ब्रेक्स भी ओन ओफर हो जाती है तो यहां पर फेंडल लाइन नहीं दी गई बैक पर चलते हैं बैक जो है कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा और इंडिकेटर की बात करों तो वह भी जो है आपको लीडी में नजर आते हैं विर दिला के दिखाऊं आपको तो सेक्वेंशियल इंडिकेटर मिलेंगे और इहां पर चॉई कम्प्लीट एलीज सेट अप देखने को मिलेगा ब्रेक लाइट का भी यह जो बागर अशेसरी बात है यहां पर ब्लाक टोन है फॉर्टीन लिखा है है यहां पर जो है इंडिफाहर है और उपर जब शाक्मिन आ प्यानो ब्लैक में दी गई है और नीचे आपको स्पेट है रोन ओफर हो जाता है गाड़ी के अंदर सलते हैं दिखाता हूं चाहँ थोड़ी सी अलग मिलेगी नॉमल फॉर्चूनर से यह लोक है यह अनलोक है और इससे आप बूट ऑपन कर सकते हो क्योंकि बूट जो है वह जब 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 ज़रूरत भी पड़ती है शुरुबात करें अगर ड्राइवर साइट पर यहां पर हमें जो है कंप्लीट प्यानो ब्लैक देखने को मिलते हैं और सारे के सारे विंडोस जो है वह आपको आप डाउन देखने को मिलेंगी यहां पर स्पेस थोड़ा सा कम लग काफी पतला था स्पीकर उस पर कुछ बैजिंग वागरा नहीं मिलती और यहां उपर जो है आपको ट्विटर देखने हो मिलेंगे स्टेरिंग वील जो है वो लाधर रैप्ड है और उपर हलका साए एक प्यानो ब्लैक का शेड दिया गया हाला कि फ्लाइट बॉटम नहीं इनज्योई कर पाते कभी और यहां पे बात कर तो यहां पर आपके बाष्ट सेखवाधर है इधर की अभी आप स्पीड में नेजाने बीच में नजार होगा एक चोटी सी माइट है फ्रतों करते हैं यहां पर यहां पर दिखाता है अगर हम आगे करें तो यहां पर वगएर वह तीधन दिखायागा और यहांसे है जह सटींग में अक्सेस कर सकते हो यहां पर vehicle settings आती है kir मेंट आता है local settings में दिखा दैतो हो pouvoir होता है कि जश्यादा कुछ नहीं आता है इसकी settings में नॉरमल सी चीजिश और यहां पर आपके पास music system, mid के control है, इससे आप control कर सकते हो, और यहां पर आपके पास music system के control है, इधर आपको cruise control का setup देखने को बलेगा, और अगर आप screen पे आएंगे, तो यह बहुत ही basic सी screen है, अगर मैं इसका price point पे कर रहा हूं, तो आपको यह screen बिल्कुल पसंद नहीं आन देख सकते हो, इसमें स्मार्ट लिंक वगएरा, connected card आते हैं, और यहां पर phones related, और settings में दिखा देता हूं, आपको normal basic settings है, जादा कुछ इसमें है नहीं, जैसे general settings हो गई, यहां पर Bluetooth की settings है, audio की settings है, और नीचे आओगे, यहां पर vehicles की settings में थोड़ा देखा देता हूं, एक park assist का, इस events भी आपको यहीं पर है, हाँ, dashboard look जो है, वो थोड़ा अच्छा देखने हो मिलता है, इधर आओगे, तो यहां पर आपके बास passenger airbags वाली चीज़े देखने हो मिलेंगे, और यहां पर automatic climate control देखने हो मिल जाएगा, dual zone climate control है, और नीचे आओगे, तो यहां पर आपके थोड़ा सा मुश्किल है, यूस करना, और यहां पर आपके बस दो cup holders देखने हो मिलेंगे, और यह जो है, एक अलग finish आपको देखने हो मिलती है, जो की सुन्दर नजर आती है, यह जो है, और यहां पर आपको modes देखने हो मिलेंगे, modes में दिखा देता हूँ कि यहां पर control on off का button देखने हो मिलेगा, और यहां पर आपके बस एक globe box है, काफी बड़ा सा और इस में वैसे तो कुछ है नहीं, और इस globe box की बात करूँ, तो यहां पर भी आपके बस एक globe box है, जिसको आप जो है, लॉक भी कर सकते हो, यह जो है अभी lock है, चाबियों अगेरा से इसको और मुसरे भी कर सकते हो, यहां आइंगे तो यहां पर आपके बास Reaper देखने हो उलेगा, जो कि light के साथ आता है, और यहां पर आपके पास सारे lights वागरा के, और यहां पर आपके बस स Kagसल — सं रूफ के बास देखने हो लेगा, यहां पर हार 175 से आपके वाज कुछ भी नहीं मिलेगे हैं एक हैंड डीबर यह है कि बात करूं तो वह जो है यह आपके वाजन को देखने को मिल जाती है इधर जो हैं आपके वाज के आज सारा शौफ्टा आपको नजर आता है ऊपर ह committee है यहां पर जितना ह् है यह सारा सोफ टच देखने को मिलेगे लिए अगर दिखाना बूल किया है हम यहां पे आफ की बूद तो परकिंग independ और यहां बूट रह Jaw camb हुआ है तुल सकते है यहाँ पर्फिय हो करके सकते हो नीचे जाओगे तो इक बूट से स्वाइशन उक्रिखा ची अपनी बादका्योंगे और यहाँ बीच में ऌरे आपके ब्लाक शेड आएगा पेचे दिखाता हूं क्या स्पेस ओन ओफर होता है अब इस सीट को आप जो है रिक्लाइन वगारा भी इसका सेट कर सकते हो अभी जो है बिलकुल एकदम स्ट्रेट उस पर है यहां से आप वन टैच टंबल डाउन कर सकते हो अभी नॉमल इस पर दिखा देता हूं कि कितना यहां पर देखने को मिल जाएगा इधर आपके बस फोन रखने की जगहा है और एक टाइप C दिया गया है और दूसरा भी टाइप C है टाइप A नहीं देखने को मिलेगा एक होग यहां देखने को मिलेगा उपर की बात करें तो इस इवेंट्स हैं यहां साइड में जहां पर नहीं पर आपको मिलेगा अलग क्लाइमिट सुन धेखने को मिобыलेगा आप अठाएक निचेट करने में यहां पर आपको बात करें होग और खना होग करते इस आम रेस्ट को निकालने के लिए यहां पर एक आम रेस्ट है और यहां पर आपको कफ फोल्डर देखने को मिलेंगे इसके अंदर बूट स्पेस की बात करें तो यहां से आप जो है और यहां पर भी आपको एक हुक्स देखने होलेगा अलाकि यहां पर एक हपको हेलोजन लैंप देखने को मिलता है इसको भी LED कर दिया जाना चाहिए था इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से यहां पर कुछ भी नहीं है यह सब कुछ फ्लैट ही आपको नजर आने वाला है और लेगुलर लेजेंडर की बात करों तो लगबख 43.66 रूपीस से स्टार्ट हो जाती है और सिरब आपको डीजल यहां उफर होता है नो पेट्रोल और 4x2 और 4x4 आपको देखने को मिल सकता है यह जो भी 4x2 है और अगर आपको इसकी और वीडियों के बारे में जानना है और लगबख प्रोड्यूस करता है 200 PS की पावर और लगबख 400 NM का टॉक पावर की जोय कमिया आपको बिल्कुल महसूस नहीं होती है तो फिलाल दोस्तों इस वीडियो के लिए कुछ इतना ही मिलते है आपसे अगली वीडियो में नेक्स वीडियो तक लिए स्टे टून्स टे वीडियो जोस्तों कि सेक्टः शुक अंटल और लुकि लगवा क ँष टे टो टोस्तों कि तो गेस नहीं है कर दोड ले क्तरश करें नहीं है